Welcome to your channel BullBear Stock. Risk सिर्फ उतना ही ले जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं, चाहे वो रियल लाइफ में हो या किसी बिजनेस में या फिर Share Market में ही क्यों ना हो। आइए बढ़ते हैं आज के Axis Bank share की तरफ, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। रिसेंटली न्यूज़ की बात करें तो Axis Bank Canada PSP USDFC ने 107 मिलियन डॉलर का इन्वेस्ट किया है the National Investment and Infrastructure Fund में। फिलहाल Axis Bank share rupees six two six के आसपास ट्रेड कर रहा है। प्रोमोटर्स होल्डिंग्स की बात करें तो L I C holdings 8.49 percent है, जी आई सी होल्डिंग्स 1.06 परसेंट है, the New Indian Assurance Company Limited 0.69 percent holding है and Unit Trust of India unit scheme 4.33 percent holdings है। अच्छी बात यह है कि एक भी शेयर प्लेज नहीं है। हालांकि प्रोमोटर्स होल्डिंग के ग्राफ को देखें तो 14.78 परसेंट है सितंबर 2020 एंड के क्वार्टर तक होल्डिंग्स। दूसरी ओर foreign institutional investors holding increase हुई है और सितंबर एंड तक 49.24 परसेंट है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होल्डिंग 23.93 परसेंट है, पब्लिक होल्डिंग्स 12.06 परसेंट है। म्यूचुअल फंड्स होल्डिंग्स को आप देख रहे होंगे। इनकम स्टेटमेंट देखें तो इंटरेस्ट अर्न सितंबर एंड में घटा है, लेकिन दूसरी ओर अदर इनकम बढ़ी है और टोटल एक्सपेंडिचर भी कम हुआ है। नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा बढ़ा है। काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं सितंबर एंड तक। एनपीए की बात करें तो ये जितना कम हो उतना ही अच्छा होता है। पिछले जून क्वार्टर में कंपेयर करें तो एनपीए घटा है, वो भी अच्छी खबर है। बाकी देखते हैं नेक्स्ट क्वार्टर में क्या रिजल्ट्स आएंगे। बैलेंस शीट्स के रिजल्ट्स भी आपके सामने हैं। इन्वेस्टमेंट करने से पहले फिर से एक बार आप सारे फंडामेंटल्स को देखते हुए किसी डिसीजन पर पहुंचे और इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन ले हर एक चीज़ की। और हाँ, अपना टारगेट प्राइस जरूर सेट करें। सब कुछ टारगेट प्राइस पर ही डिपेंड करता है आपके इन्वेस्टमेंट करने के बाद। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।